हेलो स्टुडेंट्स गोड इवनिक अल आफ यू सो आज के इस वीडियो लेक्षर के अंदर में आपको जोमेटिक प्रोग्रेशन के अंदर सेक्शन एक अंदर कोश्चन नमबर 7, 8, 9, 10, 11, 12 जितने भी सम करवाने जारों स्टुडेंट बहुत इंपोरेंट सम है एक्जाम के पॉइंट ऑग्यू से यह 6 और 6 कुश्चन ऐसे जो एक्जाम के अंदर आपको 4 मार्स का वेटेज कर सकते हैं 4 मार्स के लिए आज के जो भी सम कर रहा हूं मैं आपको एक्जाम के अदर 3-4 मार्स के अंदर पूछने के चांसी से हैं उसके अंदर कुश्चन नमबर 7 और 8 व और वही तीन तरम का आप मल्टिप्लाइ करो तो आपको क्या मिलता है 125 पर आपको आगे एक वर्ड लिखा हुआ है consecutive नमबर, consecutive यानि क्या continuous नमबर तो कभी भी अगर आपको ऐसा सम पूछा तो उसके लिए मैंने आप ए फॉर्मला लिखा हुआ है ए डिवाइड वाइ आर प्लस ए प्लस ए आर और सामने जो वैल्यू दिए है यह फॉर्मला आपको याद रहने इसमें ए अपॉन आर का मिनिंग होता है टम जीरो ए यानि तो फर्स टम और ए यानि सेकेंड टम चलिए तो कभी अगर आपको ऐसा सम पूछा ना तो पहले आपको कौनसा सौल करने का क्योंकि मल्टिप्लिकेशन क्या होगा आर और अर कट हो जाएगा तो आपको एक वैली तो मिल जाएगी एक की सो ए इंटू एंटू ए यानि ए का क्यूब आ गया और एका क्यूब कितना दिया आपको 125 किसका क्यूब होगा 5 का होगा चलो अब जो हमारी फर्स वाला एक्वि लिए तो यहां पर डिवाइड भाई आएगा तो यहां पर 5 आदेगा यहां पर 5R यहां पर और अगया 31 अब आर को मैंने क्रॉस पर ही मल्टिप्लाइख कर दिया तो क्या जाएगा 31 आजएगा चलिये अब इसी तरह मैंने क्या करा असको स्टांडर्ड फॉर्म में अर्च कर दिया है तो 5R का square 5R as it is 31R को minus मिलाया और plus 5 equal to 0 5R square as it is plus minus minus 5R minus 31R 26R plus 5 equal to 0 factor कर दिये मैंने 5, 5, 25 25 के ऐसे factor करोगे plus करने पर 26 आ जाए और multiply करने पर 25 आ जाए 25 बनसा 25 so minus 25R minus R minus minus plus 26R आ जाएगा factorize करा हुए मैंने अब दोनों में से common निकाल दिया मैंने 5R common so R minus 5 और R plus 5 में common निकाला 1 तो भी क्या आजाएगा R minus 5 तो एक bracket में आएगा R minus 5 और दूसरे में आजाएगा 5R minus 1 minus और सामने जाएगा क्या हो जाएगा R equal to 5 और 5R equal to 1 so R equal to 1 divided by 5 मिलके आपको A और R की value चलिए अब हमको क्या करना है टर्म निकाला है तो एक बार तो A equal to 5 है पर R की दो value मिली एक बार 5 मिला है और एक बार R equal to 1 by 5 मिला है तो दोनों के लिए मुझे चेक करना पड़ेगा तो यहां पर A divided by R यानि 5 divided by 5 5 5 5 into 5 5 divided by 5 1 5 25 देखे लिए जो मेरा प्रूव हो जा रहा है 1 into 5 into 25 125 भी आ जाता है और 1 plus 5 plus 25 मुझे 31 भी मिल जाता है इसी तरह एक बार R equal to 1 by 5 रखके देखूँगा अब जब कभी आप लोग को 1 by 5 रखोगे तो वही आंसर उपर आ लाएगा पर reverse order में आएगा 1 by 5 5 का multiply हो जाएगा उपर दो 25 second time 5 और 1 into 1 divided by 5 5 फेकर 1 दो भी आंसर वही को भी आ दाएगा clear होगे पर आपको यह पक्का easy same to same question number 8 पर मैंने करा हुआ है जिसके इंदर 3 number total 6 है और उनी 3 का multiplication करने पर minus 64 आ रहा है पहले कौन सा लेंगे multiplication आला RR cut so A का cube equal to minus 64 अब cube के अंदर हम मेंस हो तो आंसर minus भी मिलेगा किसका cube होगा 4 का तो A equal to क्या जाएगा minus 4 रखो प्लस वाले equation में जहां पर A दिख रहा है वहां पर मैंस 4 रद दूंगा so minus 4 by R plus A की value minus 4 plus A की value minus 4 R equal to 6 minus है यानि open करने पर क्या जाएगा LCM ले लिए मैंने पूरा R equal to 6 तो है minus 4 plus minus 4 into R plus minus minus and 4 into R square यानि R square हो गया ऐसी R को यहां पर multiply ले जाओ तो 6 R हो जाएगा जैसे मैंने इसको arrange करा था minus 4 R square minus 4 R यहां पर आजएगा minus 6 R minus 4 equal to 0 minus minus क्या हो जाएगा plus पर आगे रहेगा तो minus 3 R चलिए factor कर रहे है पर factor करने पहले मैंने क्या अगर इसको और भी sort करा कभी first time minus में नहीं होता है तो मैंने क्या अगर minus 2 common निकाल लिए क्यों क्यों सब डिवाइड हो रहे है तो अंदर आजएगा 2 R square यहां पर minus 2 common निकाला हुआ है यहां पर minus कगर जाएगा अब तो हमारा factor हो जाएगा ना टू टू जा फोर फोर का ऐसा factor कर दो की multiply करने पर फोर और प्लस करने पर फाई आजए यह प्लसला सामने जाएगा क्या हो जाएगा r equal to minus 2 और यहां पर 2 r equal to minus 1 जो थे मैंने करा हो याँ पर, so r equal to minus 1 by 2 एक बार r के जाएगे मैं minus 2 रखोंगा और एक बार r के जाएगे मैं minus 1 by 2 रखोंगा रखते करें लोग, a by 4, a, a r, minus 4 divide by minus 2, a की value minus 4 minus 4 into minus 2 माइनस मैनस का 4 इबाय 2 2 आजाएगा माइनस 4 माइनस 4 तुझा 8 माइनस माइनस प्लस ही हो जाएगा देख ले तम लोगा हमारा प्रू वहो devam ra 8 प्लस 2 2 प्लस 8 10 10 मैनस 4 आजाए प्लस करने पे 6 महीपे multiply 8 तुझा 16 16 पुझा माइनस 64, आ जा रहे, clear होगे, मैंने आपको क्या बुला, इसी तरह एक बार आर के जागे, आप माइनस 1 बाइ 2 रख दो, रखा माइनस 1 बाइ 2, 2 पर multiply में जाएगा, यह माइनस बाइनस तो cut होगे, यहाँ पर 8 आ जाएगा, यहाँ पर minus 4, minus 4 into minus 1 by 2, minus minus क्या हो जाएगा, plus 2, clear होगे बेटा, आपको मैंने क्या बुला, पक्का, easy, तो आई हो, आपको यह समदो बहुत ही easy way में clear होगा, one of the most important summits list को ध्यान से देखेगा, मैंने matter के अंदर कोई भी changes नहीं किया हुआ हुआ है, okay, चलता हमाए question number 9 पे, question number 9 के अंदर आपको दिया हुआ है, कि एक बंदा है आपको दिया है, यानि 20,000 दिवैडेट बाई 10,000, आर भी 2 मिल जाएगा, आर के वाज़िवागी 1 से बड़ी है, तो क्या करेंगे हम लोग से एस न के जागे, a into r के n-1 divided by r-1, यह आपको परिना रखेंगे, a 10,000 है, r कितना आया, 2 की 10-1 divided 2-1, 10,000 as it is, 2 rest to 10, 10, 1024-1, and 2-1 वन ही आएगा तो 10,000 इंटू 1023 मल्टिप्लाइ करने पर कितना आ गया वन करोड टू लैक्ट 30,000 फिल भी माइ सिक्स्टीन इस तरह चलेगा तो ए तो मुझे 128 मिल गया आर इकोड़ टीट अपन टीवन 64 डिवैड़ बाइ 128 क्या जाएगा आंसर वन बाइ 2 कितना इंस्ट्रॉल्मेंट है टूटल 5 है एस 5 बहुत ही सिंपल आर 1 बाइ 2 यहीं 0.5 आ रहा है कौन्सल ओ फॉर्मेट रूपूंगा मैं ए वन माइनस आर इस तो एं डिवैड़ बाइ 1 माइनस आर 128 इस इसको माइनस करने पर और उसको 128 सो मिल्टिप्लाइक करने पर आपको आंसर मिलेगा 124 और 124 डिवैड़ बाइ 0.5 तो आपको टोटल कितनी नॉट आ जाएगी कितनी करन्सी आएगी आपकी 248 इतनी करन्सी उसके अंदर होगी क्लियर होगी आपको यह भी पक्का चले चलता हूं मैं 11 नंबर के सम के अंदर दिया हुआ है एक परसन के यानि कितना 5000 है उसके पा 10.02 और हमको क्या करना है कौन से कितना 10 बोला उसना है आफ्टर 10 यह पर मैंने आप बोले होगी आपने क्यों 11 काउंट करा हुआ है क्योंकि बेटा पहले से आपको एक अमांट दी हुए 5000 इसको भी काउंट करना पड़ेगा that's why I have put it over here 11 क्लियर है 11 और 12 के दोनों के सम के अं 10 तो 1.02 इन्टू रेश्टू 10 करोगे तो आपको 1.219 आ रहा है उसको फाई ता हुझा करने पर आपको फाइनली आंसर कितना आ जाएगा 6095 यह आपका फाइनल आंसर आ जाएगा क्लियर होगे पर आपको यह भी पक्का इसी तरह सम नबर 12 दिया हुए कितने की अमौन की च 107 लिया हुआ है क्योंकि यह लिए अमाउंट काउंट होगी तो टी सेवन पॉइंट के सेवन माइनस वन शिक्स आ गया पॉइंट के सिक्स टाइम करने पहे कितना मिलेगा आपको अंसर पॉइंट फाइल एक सो यूवाट टू लैक सिस्टी फाई थाउजन सेवन सेवन सब्सक्राइब हर एक सम आपको बहुत एजी वे में क्लियर हो चुके होंगे अगर आपके कोई भी डाउट सो आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर आपके डाउट पूछ सकते हैं सो तिल देन बाई एंड टेक केर